Hey everyone, welcome back to my YouTube channel जिसका नाम है cook with Afshan and fawaz ka jahan। आज हम बना रहे हैं mirch ka achaar। उसके लिए हमने लिया है यहाँ पे सरसों यानी राई जो लिए मैंने 100 ग्राम, एक टेबल स्पून zeera लिया है, एक टेबल स्पून sonf ली है। इनको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, हल्का सा इसको रोस्ट करने के बाद इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। ठंडा करके ग्राइंड करेंगे और ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनाएंगे, कुटा थोड़ा सा हल्का कुटा हुआ रखेंगे। फिर लेंगे नमक और हल्दी। हल्दी हमने ली है एक टीस्पून और हम इन हरी मिर्च लेंगे जो कि हमने मिर्च वाली ली है मोटी। अब हम इस ग्राइंड किए हुए मसाले में यानी जो मिर्च का मसाला उसमें नमक और हल्दी ऐड कर देंगे। नमक आप टेस्ट कर सकते हैं अपने हिसाब से इतना लेना है। उसके बाद यहाँ मैंने लिया है दो टेबल स्पून सरसों का तेल। सरसों का तेल इसको हम गीला करेंगे यानी कि थोड़ा मॉइस्चर के लिए यूज़ करेंगे, बाद में ऊपर से डालेंगे। तो आप सारी मिर्च को सही से कट करके इसके अंदर हम मसाला फिल कर लेंगे। मसाला भरने के बाद इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में या कोई भी प्लास्टिक के कंटेनर में या कांच के, चीनी के जो आपके पास हो उसमें आप रख के इनको धूप में रख देंगे। और हाँ, इसमें हम नींबू ज़रूर डालेंगे, इससे थोड़ी खटास इसके अंदर आती है जो इसको जल्दी पका देती हैं। तो यहाँ मैंने दो नींबू लिए हैं, मतलब एक नींबू के दो स्लाइस लिए हैं, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। इस तरीके से उसका सारा लेमन स्क्वीज़ कर देंगे। आप इसके अंदर साबुत नींबू भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे इसका जूस इसमें ऐड कर दिया और नींबू को इस तरीके से डाल दिया है। और इसके अंदर हम थोड़ा-थोड़ा तेल डाल देंगे, बाकी तेल हम बाद में डालेंगे। तो अब हमारे मिर्च का अचार जो है पूरा तैयार नहीं है, अभी हम इसको गलाएंगे, यानी गलाने के लिए इसको हमें थोड़ा वेट करना पड़ता है, यानी इसको हमें धूप में रख के पकाना पड़ेगा। तो तकरीबन इसको रोज़ धूप लगाने के बाद ये इस कंडीशन पे आ चुका है। तो ये दो डिब्बों से एक के अंदर आ चुका है, यानी इतना रिड्यूस हो गया है। अब हम मसाले के अंदर यानी इस मिर्च के मसाले के अंदर हम जला हुआ तेल या यानी कुनकुना तेल हल्का सा डालेंगे, mustard oil यूज़ करेंगे और कोई सा तेल इसके अंदर नहीं जाता है। तो ये अब गलने लगी और पक चुकी हैं। कम से कम दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद तेल पड़ेगा इसके अंदर। तेल डालने के बाद ये इस तरीके से तीन चार दिन के अंदर इसका कलर ऐसा हो जाएगा और ये और अच्छे से अंदर से गल जाएंगी। ये अचार जो है बहुत ही अच्छा लगता है विंटर्स में, सूखी सब्ज़ी जितनी आती है उनके साथ। और इसके अंदर हम बाद में तेल और ऐड कर देंगे। तो यहाँ हमारी मिर्च गल के तैयार हैं। अब इसके अंदर मैंने और तेल शामिल कर दिया है, तो आप देख सकते हैं तेल इसके अंदर डाल दिया गया है। तो हमारी मिर्च बन के तैयार है। I hope आपको ये chilli pickle recipe पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। फिर मिलेंगे एक नई recipe के साथ। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, thanks for watching.